आज के वीडियो लेक्चर में आपका स्वागत है तो आज हम कक्षा 10 के लिए रचनाए चप्टर नंबर 11 बहुत ही असान माना जाता है प्रन्तु इसको अच्छी तरह से सीखना चाहिए क्योंकि इसमें एकूरेसी की बहुत जरूरत है तो आज हम रचनाए बनाना सीखेंगे पहली रचना है 7.6 cm का एक लंबा रेखा कंड कीजिए और इसे 5.8 और बात में दिवाजित कीजिए और दोनों को मापिए और रचना भी हमने यहां पर लिखनी है तो किस प्रकार इसको करेंगे सबसे कहले तो हमारे पास जिस जिस तरह से हम इसको बनाएंगे उसी उसी तर कि थोड़ा सा होगा आपको दिखाई देने के लिए तो मैं उसको डबल करके और इंचीज में लेकर जाओंगा तो आप ध्यान रखे सबसे पहले क्या काम करना है एक कि रेखा कंड कीचना है कि यह रेखा कंड एपी साथ शंबल श्या सेंटीमेंटर लेना है लेकिन मैंने आपको अच्छी तरह से दूब से दिख जाए आपको इसलिए इसको इन चीज में और डबल करके लिया है तो सबसे पहले साथ शंबल श्या का रिखा कंड इसके बाद क्या करना है और बात में दिवाजित करने के लिए एक हुमें न्यून कोर बनाना है हीचे की तरव इस तरह है न्यून कोर का मतलब 90 डिगरी से कम होना चाहिए आप कितना बंजी बना ले 30 बना ले 45 बना ले जितना आपको इजी लगे या वैसे ही आप एक किरन बना ले ये किरन का नाम हम दे देते हैं खोई भी ए एक्स क्या नाम दे देते हैं एक्स अब गया करना है इसनों को प्लस करने कितना हो गया पांच और राठ तेरा तो यहां पर तेरा बराबर बर निशान हमने देने हैं विल्कुल एक जैसे एक, दो, ती, चा, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा तो इसको कोई भी नाम दे दूँ है A1, A2, A3, A4, A5, A6, A7, A8, A9, A10, 11, 12 और यह कुंजा हो गया तो उससे सबसे उसके बाद यह B3 को A13 से मिला देना है यहां तक रचना के चरंग जो पत कॉन कॉन से होगे सबसे पहले एक रेखा खंड कितना लिया A, B ब्रादबर 7.6 सेंटिमीटर हीज लिया अब दूसरे स्टेप के अंदर हमने क्या किया एक निउन कोन बनाया कॉन सा B, A, X कोन B, A, X निउन कोन निच्चे की निउन बनाया देखिए जिस जिस तरह से आप काम कर रहे हों उसी उसी तरह से लिखते जाना है अब तीसरे स्टेप में पांच प्लस आठ बड़ा बरतेरा एक्स किरन को तेरा बराबर तेरा बराबर भागों एक्स किरन पर तेरा बराबर भागों के निशावान लगाएं बिल्कुल बराबर थे सबी वो कवर कौन से निशान थे जो ए एवन किसके बराबर था एवन एटू एटू एट्री एट्री एफोर सब बराबर एफोर एफाइब्द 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 एफिश एईएट एट बराबर एएट ए नाइग बराबर A9 A10 बराबर A10 A11 बराबर A11 A12 बराबर A12 A13 इस तरह से तेरा निशान फिर हमने क्या किया चोथे स्काप के अंदर A13 को B से मिला है अब कितना काम हमने कर लिया है उसके बाद क्या करना है उसके बाद हम लोगों ने इसके पैरनल लाइन खीजनी है कहां पर खीजनी है यह देखना है और पात कितना है पांच उन पाता एक दो ती चार पांच इस पांच के उपर इसके पैर लंग भी आप सकती रह अपके चैनल को कितना एक बारा एंगल एक टरीक यह बन रहा है तो यही एंगल जो ब्यासी का एंगल है हमने यहां बना देना है तो यह देख सकते हैं कि यह वाला कून कितना है यह भी कितना बना दिया हमने तो जब यह दोनों संगत कून पराबर है तो इसका मतलव रखाए समानंतर होगी तो हमने रखाया समानंतर ही कर दी अब इसके बीचे लोजिक क्या है देखिए इस तरफ कितने भाग है पाँच इस तरफ कितने होगे आठ तो यह कितनी रेशयों होगी पाँच अनपाथ तो मैं यहां कोई बिन्दू का नाम देता हूँ पी जो पी बिन्दू ऐसा है जो इस देखा फ्रंड को क्या कर रहा है पाँच अनपाथ आठ में बांट रहा है कई लोग प्रकार के सहारे भी इसको बना देते हैं वो किस तरह से करते हैं जैसे यहां रख लिया आर्क लगा लिए यहां रखेंगे इस तरह किया जितनी यहां उतनी यह पाँच गिपर इस तरह से अगर आपने एंगल नहीं मेजर करना तो फिर आप यहां से इस एंगल को ऐसे मेजर कर लिया और देखिए वो ही जगा पर बन रहा है इसको हम फिर क्या करेंगे इस परकार से मिला देगे यह देखो यह मिला ही दिया हमने इस तरह से भी आप बना सकते हैं डी की सहता से भी बना सकते हैं और प्रकार की सहता से भी आप बना सकते हैं तो पांचवा जो पक था में मक्सब क्या था एपांच और पी को इसके पैरलल खींजना है एफ़ांटीं बी के समाल अंतर कौन भी रेखा देनी है एपांच पी खींजी यह हमने समाल अंतर रेका कींज दी तो यहां बाद जो छटे प्वाइट के अंतर जो बिंदु पी है अब बिंदु पी यही काम हमने करना था तो यह पहला सम्था उमीद करता हूँ आप अच्छी तरह से समझ चुकी सेकेंड कंस्टक्शन चार सेंटीमेटर पांच सेंटीमेटर और छे सेंटीमेटर बुझाओं वाले एक तरिबुझ की रचना कीजिए फिर इसके समरूफ एक अधने तिर्बुझ की रचना कीजिए जिसकी बजाएं दी गई तिर्बुझ की संकत बजाओं की दो बटा तीन हो इसका हम्था कंस्टक्शन किस प्रकार से करेंगी हैं देखिए मैं अभी आपको बताया था सेंटीमेटर में बनाए यो चार सेंटीमेटर को एक रेका कंडो लेहिए गजाँ वे इता हूँ a सेंटिमेटर की बुजाएं एक हुजा होगी उसके बाद हमने क्या करना है मेजर करना है पांच सेंटिमेटर कि अब प्रकार से आप स्केल लेकर के पांच सेंटिमेटर ऐसे आप माप सकते हो पांच सेंटिमेटर खोल करके प्रकार आप क्या करें यह पर रखें और यह से आप आरक लगाई है इस आरक के बाद अब 6 सेंटिमेटर का रिखा खंड मेजर करेंगे यहां इस तरह से आप प्रकार से अच्छे सेंटिमेटर मेजर करें मेजर करने के बाद बी पर रखें और इस जो दी हुई तिर्बुज है यह त्रीबुज बढगी हमारी अच्छे सेंटिमेटर और यह चे सेंटिमेटर अब हमें क्या करना है त्रीबुज हमाली त्यार त्रचना इसकित हम डिरेक्ट लिख देंगे फास स्टेप तो एक त्रीबुज ए बी जी की रचना की जिसमें कर दो एक एबी ब्राबर चार सेंटिमेटर बी सी ब्राबर पांच सेंटिमेटर और बी सी ब्राबर चै है और एजी ब्राबर पांच सेंटीमेटर है पहला स्टेप हमारा कम्प्लीट हुआ अब दूसरा स्टेप दूसरे स्टेप के अंदर हम सबसे पहले एक न्यूम कॉन बनाएंगे तरफ यह बन गया हमारा एक किरन एक्स जो न्यूम कॉन बना रही है किरन एक्स जो बी एक्स न्यूम कॉन बनाएंगे न्यूम कॉन बन गया अब देखिए 2 बटा 3 करना है कितना करना है 2 बटा 3 तो नीचे कितने है 3 तो पहले हम इसके 3 बराबर बराबर भाग करेंगे इसके आप जितना मर्थी कर लें बराबर बराबर भाग कर लें 3 1 2 3 तो यह हो गया A1 A2 A3 A3 को B के साथ मिलाएं अब वही कुल सट रहेगा पिछले स्वाल के सर हमने क्या किया था पहले एक रेखा कंड को सिखा किस प्रकास से चोटा करेंगे तो पहले इस पुझा को छोटा करेंगी दो पटा तीन मतलब छोटा करना है तो दो से मिलाएंगे इसके पैरलल नाइन कीचेंगे और मैं तो आपको कहूंगा कि आप दी के साथ ही बनाएं इस एंगल को मेजर करें कि कि कितना को बना 62 कितना 62 तो यह वाला कोन आप दो पर बना दें कि यह 62 का दिशान करें लगा दिया बस इस बात का ध्यान रखना है यह जो आपकी लाइन पढ़ेंगी और बिल्कुल रेज की पट्री की तरह समानंतर जानी चाहिए यह कौन कितना था 62 डिगरी 62 डिगरी आपका अलग भी हो सकता है क्योंकि यह नियून कोन के ओपर डिपेंट करता है अगर आपने 45 बनाया तो अलग यह कौन होगा 30 बनाया तो यह अलग होगा ध्रगाने की कोई जुरूरत नहीं है आपका जो कौन यहां बनेंगा वही कौन आपने यहां पर बनाया है तो आगे तीसरे स्टेट के अंदर हमने क्या करती है किरन एक्स पर एएवन बराबर एवन एदो बराबर एटू एथ्री बराबर भागिए बराबर भागिए बराबर भागिए फिर के दिया चोथे पॉइंट में एथ्री को बी से मिलाया तथा और के जिया यहां मैं एकनी नाम नजा देता हूँ वी डैश जिए आथ क्या देता हूँ वी डैश एटू बी डैश समान अंतर किसके खींची एद्रैश वी के तो यह वी डैश आगया अब वही पर सीजर यहां पर अटॉप करना है कुन साथ यहां पी पर हम दी रखेंगे इसके समान अंतर लाइन खींचेंगे इसके यह कून कितना बन रहा है लगबं 57 कितना बन रहा है 57 तो यह हम दो पर बना देगे यह दिखिए यह नोग दो दो 57 कि यहां बना वही को नम यहां बनाएंगे तो कि समानतर रिखाओं के वही रिखायें समान अंतर होंगी इनके संगत कोन क्या होंगे बराबर कि यह लाइन भी आप देख सकते में च्छोटी होगी यह की सी थी इतनी बड़ी में अब कितनी रहेगी इतनी इन दो बटा तीन होगी इसी परकार जोवी सी परकार एक दोब अर्फो सो हमारे पास त्यार होगी कॉन सी क्विश ईरी b-day च्विश-दै ए- मूर्फी देश-चस्टों किसकी दोबटा-तीन होगी का पहु ty है आपके पास त्यार हो चुकी है तो हागे हमें क्या क्या किया था Leon पाचने स्टेप के अंदर हमने एक बी डैश सी डैश किसके समाना अंतर रेखा खींची बीजी कि खींची जो कि एसी को सी डैश पर मिले या काटी या मिली यहां मिलगी एडाइश सी डैश को मिलाए अब मिलाते ही जो हम काम करना चाहते थे वो हमारा पूरा हो गया हम क्या करना चाहते थे एक नई तिर्बुच बनाना चाहते थे वो यह वारी तिर्बुच बनगी जो पुरानी तिर्बुच की कितनी है दो बटा ती तिर्बुच A, B, C, C, 2, 3, A, B, C, अभीस्ट अभीस्ट का मतलब जो हमें कहा गया था वो बन चुखी है तो उम्हीर करता हूँ कर सक्षिन कर यह सम आपने अच्छी तरह से समझ लिया है देखते रहिए समझते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करें आपका बन को अभीस्ट का मतलब है